यदि आप किसी भी स्त्री को पल भर में अपने प्यार में पागल दीवानी बनाना चाहते हैं, किसी को भी अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में टरपाना चाहते हैं, तो सिर्फ एक बार एक इलायची और काला धागा लेकर के इस वशीकरण टोटका को कर दीजिएगा। यह एक ऐसा वशीकरण टोटका है कि कितना भी बड़ा लव प्रॉब्लम हो, पल भर में सोल्व हो जाएगा। पल भर में आपका प्यार आपसे खुद बात करने लगेगा, आपके करीब आ जाएगा, आपके साथ रहने लगेगा। मेरे प्यार पर भक्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को वशीकरण का एक ऐसा विधि बताऊंगा जिसको करते ही आपका प्यार आपके करीब आ जाएगा, आपसे बात करने लगेगा। मेरे प्यार पर भक्तों, प्यार रूठ गया है, छोड़ दिया है, नफरत करता है, बात नहीं करता है, लव में चाहे समस्या जो भी हो, प्यार में समस्या जो भी हो, प्यार में कितना भी बड़ा धोखा मिला हो, सिर्फ एक बार जैसे ही इस वशीकरण टोटका का प्रयोग आप कीजिएगा, आपका प्यार आपके पास आएगा, आपसे बात करेगा। ये नहीं कि आपको प्यार के पीछे भागना होगा, नहीं, प्यार के पीछे बहुत भाग लिए आप, बहुत मेहनत कर लिए, समय बर्बाद कर लिए, लेकिन मेरे प्यार पर भक्तों थोड़ी सी मात्रा में समय यहाँ पे दीजिए, वशीकरण टोटका को कर लीजिए, चमत्कार देखिएगा कि आपका प्यार अब आपके पीछे भागेगा, आपका प्यार अब आपसे बात करेगा, खुद बात करेगा। कैसे करना है इसका प्रयोग आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा आपसे विनती है, निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। एक इलायची आपको साफ सुथरा लेना है, एक काला धागा लेना है, इसके अलावा आपको कोई भी सामग्री नहीं लेना है। बिना मंत्र के, बिना तंत्र के घर बैठे बैठे आप इस वशीकरण टोटका को कर सकते हैं और अपने प्यार को पा सकते हैं पल भर में। देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, बहुत सारे हमारे ऐसे भक्त लोग हैं जो कि अपने प्यार को मुट्ठी में करने के लिए, प्यार पे काबू पाने के लिए बहुत कुछ करते हैं, प्यार के पीछे भागते हैं और बहुत खर्च करते हैं, बहुत कुछ वगैरह वगैरह करते हैं, लेकिन वशीकरण विद्या के बारे में शायद किसी को मालूम नहीं है। और जो लोग इसके बारे में जानते हैं वशीकरण विद्या के बारे में, वो लोग वशीकरण करके अपने प्यार को बहुत ही आसानी से पा लेते हैं। यह एक ऐसी विद्या है वशीकरण की, एक बार करते हैं आपका प्यार जो छोड़ कर गया है वो खुद ब खुद आपके पास आ जाएगा, आपसे प्यार करने लगेगा, आपसे बात करने लगेगा और रात दिन आपके पास फ़ोन करने लगेगा। इस वशीकरण विद्या से आप अपने प्यार को अपने काबू में करके मनचाहे काम कर सकते हैं और हमेशा के लिए इसका असर रहेगा। आपका प्यार आपके लिए एकदम बेचैन रहेगा, आपका प्यार आपके लिए तड़पेगा। कैसे करना है इसका प्रयोग आइए बताते हैं। सबसे पहले काले धागे को क्या करेंगे, काला धागा लेंगे, ठीक है ना। इस काले धागे को आप अपने लंबाई के अनुसार, अपने हाइट के अनुसार इस काले धागे को तोड़ लीजिएगा। क्या कीजिएगा, इस काले धागे को अपने लंबाई के, अपने शरीर के लंबाई के हाइट के अनुसार इसको क्या करना है, तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद में जैसे कि हम यहाँ पे छोटा सा भाग लेते हैं समझाने के लिए, ठीक है ना। ये आपने काला धागा ले लिया, ठीक है ना। आपको करना क्या है, एक इलायची लेना है। इस इलायची को अपने बाएं हथेली में इस प्रकार से रखना है जैसे कि हम रखे हुए हैं। रखने के बाद में इस काले धागे को आपको क्या करना है, इस इलायची के ऊपर आपको लपेटना है इस प्रकार से। जैसे ही एक बार लपेटिएगा, आप उस स्त्री का नाम बोलिए जिस स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। और जब ये वशीकरण टोटका आप कर रहे हैं उस समय ध्यान देना है कि उस स्त्री का चेहरा आपके मन में होना चाहिए, दिमाग में होना चाहिए, सिर्फ उसी के बारे में सोचना है। इसको धागा को लपेटते रहना है, उसका नाम लेते रहना है, उसका चेहरा मन में बसाए रखना है। पूरी धागा जैसे ही आप लपेट दीजिएगा इस इलायची के ऊपर में, बस आपका काम हो जाएगा। करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। जिस भी स्त्री को पाना चाहते हैं, जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, चाहते हैं कि वह स्त्री खुद आपसे बात करे, उस स्त्री का नाम लेकर इस पे फूंक लगा करके आप इस इलायची को, इस काले धागे को क्या कीजिएगा, चीनी के डिब्बे में डुबो करके इसको रख दीजिएगा। छोटा सा चीनी का डिब्बा हो, उस चीनी के डिब्बे में इसको रखना है और भीतर एकदम चीनों में, चीनी में क्या करना है, डुबो देना है अंदर तक। और ढक्कन को बंद करके आपको क्या करना है, उस चीनी के डिब्बे को अपने पास रखना है। यानी कि आप जिस कमरे में सोते हैं उस कमरे में कहीं पे भी इसको छुपा करके रख देना है। लेकिन ध्यान देना है, ये जो इलायची है, काला धागा है जिस पे आपने टोटका किया है, वशीकरण किया है, इसको चीनी के डिब्बे में रखना है, ठीक है ना। इसके बारे में किसी को बताना नहीं है। जैसे ही आप अपने बेड के अगल-बगल में रखिएगा, सोने वाले कमरे में रखिएगा, चमत्कार देखिएगा कि उसी दिन से ये वशीकरण अपना असर दिखाना शुरू कर देगा। और जिस भी स्त्री का नाम लेकर के इस वशीकरण टोटका को आपने किया है, वह स्त्री खुद ब खुद आपके तरफ आकर्षित होना शुरू कर देगी, आपके प्यार में एकदम बेचैन होना शुरू कर देगी, आपके लिए पल पल तड़पेगी। तीन दिन तक अपने कमरे में रखना है, पहले ही दिन से ये वशीकरण स्टार्ट हो जाएगा, असर शुरू हो जाएगा और तीन दिन के भीतर भीतर में वो स्त्री आपसे बात करना शुरू कर देगी। अगर बात नहीं की तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो आपसे प्यार ज़रूर करेगी। इस तीन दिन के बाद में इस इलायची को, काले धागे को लेकर के निकाल करके फिर से आपको क्या करना है, उस स्त्री के दरवाजे के बाहर ले जा करके फेंक देना है। चमत्कार देखिएगा, वह स्त्री नाचती हुई आपके पीछे पीछे आएगी, पल पल आपके लिए तड़पेगी, एकदम बेचैन हो जाएगी आपके प्यार में और आपके बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाएगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।